आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों, आज हमें एक सवाल दिया गया है जिसमें हमें कहा है कि lambda तथा mu के मानों को ज्ञात कीजिए, जिनके लिए दो आई कैप प्लस छः जे कैप प्लस सत्ताईस के कैप का सदिश गुणनफल i cap plus lambda j cap plus mu k cap के साथ शून्य के बराबर हो। तो देखिए हम इसे करते हैं। यहाँ पे हमें इन दो सदिश का गुणन सदिश गुणनफल निकालना है। तो देखिए यदि हम ए को मान ले दो आई कैप प्लस छः जे कैप प्लस सत्ताईस के कैप और हम बी को मान ले i cap plus lambda j cap plus mu k cap, ठीक है। तो यहाँ ए क्रॉस बी करें हम तो आपको कितना मिलेगा, i cap j cap k cap लिखा हमने। दूसरी पंक्ति में ए के लिए लिखेंगे तो दो छः और सत्ताईस, और बी के लिए आ जाएगा तीसरी पंक्ति में एक lambda और mu. तो देखिए यहाँ से कितना बना, आई कैप के साथ आपका आ जाएगा छः mu माइनस सत्ताईस lambda, ठीक है। इसी तरह जे कैप के साथ आपका यहाँ माइनस लिखेंगे, माइनस जे कैप के साथ आपका कितना आएगा, देखिए यहाँ माइनस जे कैप के साथ आपका आएगा दो mu माइनस सत्ताईस, और के कैप के साथ कितना आ जाएगा दो lambda माइनस छः, ठीक है। अब यह जो है ए क्रॉस बी आपको शून्य के बराबर दिया गया है इस सवाल में, तो हम क्या करें, यह भी यह सभी शून्य होने चाहिए, यानी आई कैप के साथ जो संख्या है, यह जे कैप के साथ जो संख्या है और यह के कैप के साथ वाली संख्या। तो हम क्या लिख सकते हैं कि सिक्स mu माइनस सत्ताईस lambda बराबर शून्य, टू mu माइनस सत्ताईस बराबर शून्य और दो lambda माइनस छः बराबर शून्य। यहाँ से हम लिख सकते हैं, इसे समीकरण एक कह दीजिए, इसे दो और इसे तीन। तो दोस्तों तीन से देखिए आपको क्या मिल रहा है, दो lambda बराबर छः, यानी lambda बराबर तीन मिल गया। इसी तरह दो से हमें क्या मिला कि दो mu माइनस सत्ताईस बराबर शून्य, यानी mu आ गया सीधा सत्ताईस बटे दो, ठीक है। अब यदि हम इसे एक में रख दें तो छः गुना सत्ताईस बटे दो माइनस सत्ताईस गुना तीन कितना आ रहा है ये देखिए, तो दोस्तों ये आ रहा है शून्य के बराबर, यानी यह जो हमने lambda और mu निकाला यह समीकरण एक को भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो जो हमें सवाल में कहा था कि lambda और mu निकालिए, वह हमारे उत्तर क्या आए, lambda आया तीन के बराबर और mu आया सत्ताईस बटे दो के बराबर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।